Distribution factor, distribution factor, distribution factor को hindi में कहते हैं वितरण कारक या वितरण गुणांक। इसको क्या बोलेंगे हम आपके? वितरण, वितरण कारक या फिर गुणांक शब्द इस्तेमाल करेगा। आप तैयार रहना वितरण कारक के लिए और वितरण गुणांक के लिए, ठीक है ना। ये आपके पास क्या है? Distribution, distribution factor, distribution factor, clear. अब देखो distribution factor बेसिकली है क्या। और अभी मैंने आपसे कहा कि यार आप कोयल जो है कॉन्सेंट्रिक प्लॉट नहीं करने वाले, कोयल को एक गुच्छे में नहीं रखने वाले आप, है ना। उस कोयल को आप आर्मेचर ड्रम की पूरी पेरीफेरी के आप आसपास आप लपेटोगे और एक स्लॉट से दूसरे स्लॉट के बीच में इलेक्ट्रिकल डिस्प्लेसमेंट भी आ रहा है, है ना। आप यूं सोचो कि अगर मैं ये सारी की सारी कोयल, ये सारी की सारी कोयल एक ही खांचे में डाल दूं, एक ही खांचे में डाल दूं, तो जो भी ईएमएफ पैदा होगा, है ना, वो, और अगर मान लो मैं ये आपके पास क्या है, ये कोयल जो है एक यहां डालूं, फिर दोबारा यहां डालूं, फिर यहां डालूं, ऐसे करते हुए आपके पास डालूं, है ना, अलग अलग स्लॉट में स्थापित करूं, तो जो आपके ईएमएफ पैदा होगा, है ना, उसका योगफल समान आएगा, समान आएगा नहीं आएगा, समान नहीं आएगा। कि यहां पर हर स्लॉट के बीच में एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है ना, वो वैल्यू अलग अलग आएगा। यहां पर जो आएगा वैल्यू वो अलग होगा और यहां पर जो आएगा वो वैल्यू अलग होगा। बेसिकली distribution factor हमको यही चीज बताता है कि कितना अलग होगा, है ना। distribution factor हमें यही चीज बताता है कि कितना अलग अलग होगा। अब देखना वाइंडिंग में उत्पन्न या फिर आर्मेचर ड्रम, है ना, आर्मेचर वाइंडिंग में उत्पन्न इंड्यूस्ड ईएमएफ का परिमाण, जबकि जो आपके पास कॉइल है वो अलग अलग स्लॉट में स्थापित की गई हो और आर्मेचर कॉइल में उत्पन्न इंड्यूस्ड ईएमएफ या फिर प्रेरित विद्युत वाहक बल का परिमाण जबकि वे एक ही स्लॉट में बंच, मतलब गुच्छा, बंच का मतलब क्या होता है, गुच्छा, है ना, बंच करके रखी गई हो का जो अनुपात है उसे हम क्या कहते हैं, distribution factor कहते हैं, ठीक है ना। तो अभी आप देखना यहां पर, एक तो मेरी अभी तक डस्टर की आदत नहीं गई, मैं फटाफट डस्टर लेने भगता हूं लेक्चर देने के बाद, है ना। तभी मैं डस्टर लेने के लिए गया था, मैं कल की क्लास में डस्टर लेने गया था, इधर डस्टर किधर है मेरा, हाँ ये बहुत पुरानी आदत है हमारी, डस्टर के पीछे एक हाथ में डस्टर रहता है, अभी तो यहाँ एक हाथ डस्टर खाली रहता है। तो आप देखो आर्मेचर, आज आर्मेचर में उत्पन्न, आर्मेचर में उत्पन्न प्रेरित विद्युत वाहक बल, प्रेरित विद्युत वाहक बल का सदिश योगफल, सदिश योग, ठीक है, सदिश योग जबकि जबकि कॉइल कॉइल आपके अलग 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 स्लॉट अलग अलग स्लॉट स्लॉट में स्थापित हो स्थापित हो तथा बीजगणितीय योग बीजगणितीय बीजगणितीय योग जबकि सभी कॉइल एक ही स्लॉट स्लॉट में बंच बंच समझते हो ना, बंच मतलब गुच्छा, बंच में हो का अनुपात का अनुपात distribution factor कहलाता है, distribution factor कहलाता है, distribution factor कहलाता कहलाता है। ये आपके पास क्या distribution factor का डेफिनेशन है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है ना। तो मैं क्या बोल रहा हूं कि भाई वेक्टर सम इसका बोले आर्मेचर में जो कॉइल आपने लगाई है ना डिस्ट्रीब्यूटेड उनका, और आपके पास क्या है एल्जेब्रिक सम किसका, बोले आर्मेचर में जो आपने कॉइल लगाई है ना कॉन्सेंट्रिक, कॉन्सेंट्रिक मतलब गुच्छा करके। अभी से आप सब बैठे हुए अलग अलग मुद्दों बैठे हो कि नहीं बैठे हो, सब अलग अलग मुद्दे बैठे हो ना। अभी मैं सब करूँ आपको समेट कर एक जगह लगा दूं, मतलब यार एक बड़ा मुड्डा ले लेते हैं और उस बड़े मुड्डे पे तुम बैठ जाओ ऐसे गोल सा, है ना, सारे के सारे। तो ये आपके पास क्या होगा, मैंने बंच करके लगाया है, एक मैंने बकायदा अलग अलग मुद्दे अलग अलग सेपरेट एक स्पेस आप लोगों के बीच में मेंटेन किया हुआ है। तो जब मैं स्पेस करता हूं तब आपके एक स्लॉट से दूसरे स्लॉट पे जाता हूं, और जब मैं एक स्लॉट से दूसरे स्लॉट पे जाता हूं ना तो मेरे को इंड्यूस्ड ईएमएफ में आपके फर्क देखने को मिलता है। आप समझना कैसे, दोनों सिचुएशन को समझना, आपको चीजें थोड़ी थोड़ी समझ में आएगी, क्योंकि देखो केवल डेफिनेशन पकड़ने से कोई मतलब नहीं आ रहा है जब तक कि चीज समझ में नहीं आए। आप देखो कि ये मेरे पास क्या है, एक ईएमएफ है जो एक आपके क्या है एक्टिव लेंथ पर पैदा होता है। एक्टिव लेंथ समझते हो ना, एक्टिव लेंथ और इनएक्टिव लेंथ क्या होती है। जैसे कि ये आपके पास क्या है, खांचा है, है ना, और ये यहां पर इस तरीके से कुछ खांचे हैं। मेरा तार देखो किस तरीके से चल रहा है, यहां से मेरा तार जाएगा और ये यहां से ऐसे निकलकर फिर यहां से जाएगा, फिर यहां जाकर ऐसे करके ऐसे बाहर निकलेगा।
ठीक है। अभी देखना यहां पर ये जो दिख रहा है ना, ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा, इस हिस्से को हम कहते हैं एक्टिव लेंथ। ये जो हिस्सा है ये कहलाती है मेरी active length of the coil. Basically ये क्या है आपके पास, पूरी कॉइल है, है ना। तो ये मैं इसको बोल दूं, अगर मान लो आपके पास ए, इसको बोल दूं बी, इसको बोल दूं सी, डी, ई और आपके पास क्या है एफ, ठीक है ना, और ये आपके पास क्या है जी, यहां तक। तो अब देखो यहां जो ये आपके बीसी है वो एक्टिव लेंथ है, एक्टिव बीसी जो है वो एक्टिव लेंथ है, है ना। आप बताओ यहां पर मैं ई एफ की अगर बात करूं तो ई एफ भी मेरी एक्टिव लेंथ है, तो ये आपके पास क्या होगी, एक्टिव लेंथ, ये एक्टिव लेंथ है। आपको पता है जो एक्टिव लेंथ है वो ईएमएफ इंड्यूस्ड करने में पार्टिसिपेट करती है, ठीक है। ये जो दिख रही है आपको सी डी और डी ई, ये है इनएक्टिव लेंथ। क्या कहलाती है आपके, इनएक्टिव लेंथ ऑफ कोइल। तो इसको हम क्या बोलते हैं, इनएक्टिव लेंथ बोलते हैं। ये मैं एक ही तरफ दिखा रहा हूं, तो बोलेंगे इनएक्टिव लेंथ, ठीक है, inactive length. Inactive length EMF production में कोई पार्टिसिपेशन नहीं करती है, जो भी आपके पार्टिसिपेशन करेगी वो एक्टिव लेंथ पार्टिसिपेट करेगी, मतलब ईएमएफ इंड्यूस इसके कारण होगा। अब मैं इस कॉइल की बात कर रहा हूं, आप बताओ यहां से लेकर इतने एक दो तीन चार, चार स्लॉट, एक दो तीन, तीन ही स्लॉट है, चौथे में तो कंडक्टर पड़ा हुआ है, तीन स्लॉट का फर्क आ रहा है। तो यहां पर आपके जो तीन स्लॉट का फर्क आ रहा है इसमें कोणीय विस्थापन नहीं होगा क्या? कुछ तो कोणीय विस्थापन होगा। मैं मान लेता हूं कि एक से दूसरे स्लॉट के बीच में आपका फर्क आ रहा है, सपोज नौ डिग्री का फर्क आ रहा है, है ना। तो यहां पर आपके उधर तीन के अंदर नौ या सत्ताईस डिग्री का फर्क होगा कि नहीं होगा, है ना। अच्छा एक्टिव लेंथ देखो, यहां पर जो लंबाई है वो लंबाई यहां पर भी है ना, दोनों एक ही लंबाई में पैदा हो रहे हैं, दोनों एक ही लंबाई है, एक ही आपके मैग्नेटिक फील्ड में घूम रहे हैं और एक ही आरपीएम से घूम रहे हैं, तो इसका मतलब इनमें पैदा होने वाले प्रेरित विद्युत वाहक बल का परिमाण जो है वो समान आने वाला है, ठीक है। अब आप देखना यहां पर अगर ये ऐसे पैदा हो जाता तो ये इधर होता, लेकिन चूंकि ये ऐसे पैदा नहीं हुआ है, अलग कॉइल में पड़ा हुआ है, तो ये किधर जाएगा आपके पास, लगभग ये कोण आएगा, ये लगभग जो आपके सत्ताईस डिग्री का एंगल है ना वो ये रहा हो सकता है, है ना। अगर मैं इसको इसी कॉइल में डाल देता तो इनके बीच में कोई कोणीय विस्थापन नहीं होता, लेकिन मैं तो डिस्ट्रीब्यूटेड वाइंडिंग कर रहा हूं ना, मैं अलग अलग जगह पे वाइंडिंग कर रहा हूं, तो ये वैसे होना यहां चाहिए था, होना यहां यूं जाना चाहिए था, लेकिन ये ऐसे नहीं गया। इसने फिर क्या करा, सत्ताईस डिग्री का डिस्प्लेसमेंट किया और ये इस जगह पर आ गया, ठीक है ना। ये रहा वो एंगल जो आप स्लॉटों के बीच में डिस्प्लेसमेंट दे रहे हो, ठीक है ना, इस तरीके से। अब मुझे बताओ अगर मुझे ये जोड़ना है तो ये क्या होगा, ठीक है। और ये जोड़ जो है, जैसे कि ये जोड़ आपके वेक्टर सम है, ये क्या है, सदिश जोड़ है। ये आपके पास है ई, ये पहली कॉइल में E1 है, ये दूसरी कॉइल में E2 है, ये तीसरी कॉइल में E3 है। और जो E है बेसिकली, क्या मैं उस E को ऐसे लिख सकता हूं, E1 plus E2 plus E3 बराबर आपके कैपिटल E, ऐसे लिख सकते हैं क्या? यार मुंडी हिला रहे हो, गलत बात है, तो मुंडी क्यों हिला रहे हो? मुंडी ऐसे मत हिलाओ, मुंडी ऐसे हिलाओ, क्योंकि इसको ऐसे नहीं सकते, इनका माथा बांधना पड़ेगा, है ना। ये सारे के सारे सापाधारी होंगे, सम्माननीय, कि अगर कोण नहीं डाला ना तो सारे रूस जाएंगे, ठीक है। तो यहां पर आपको क्या करना पड़ेगा, इनके माथे बांध के लाने पड़ेंगे, साफे बांध के लाने पड़ेंगे, क्योंकि ये सदिश योग क्या है, ये सदिश योगफल। अब मैं क्या कर रहा हूं, इन तीनों कोयल को उठाकर एक में गुच्छी बना रहा हूं। सिंपल मैंने क्या करा, ये कॉइल उठाई और एक में जाके रेस्ट कर दी, एक में रेस्ट कर दी तो क्या होगा, तीनों कंडक्टर में इंड्यूस्ड ईएमएफ पैदा होंगे और उनके बीच में कोणीय विस्थापन होगा जीरो, है ना। तो जैसे उनके बीच में कोणीय विस्थापन जीरो होगा, आप देखना क्या सीन होगा, है ना। आप इधर देखो, ये रहा आपके पास ये, दिस इज E1, ठीक है, उसी जगह पड़ा हुआ दूसरा वाला कंडक्टर भी, तो भी लंबाई सेम है, सेम मैग्नेटिक फील्ड में है, है ना, सेम आपके पास के आरपीएम से घुमाया जा रहा है, तो वो भी E1 ही पैदा करके देगा। ये रहा भाई साहब अगला वाला, है ना, ये आपके पास क्या है, E2 है, ठीक है ना, ये आपके पास क्या है, E2 है, और एक ही डायरेक्शन में पैदा हुआ है। अभी आप देखना ये तीसरा वाला है, ये रहा तीसरा वाला, ठीक है, और ये आपके पास क्या है, E3, ठीक है। अब मुझे बताओ, ये बड़ी माप आ रही है, इसी मैं नाप लेता हूं, बिल्कुल मिस्टर बीन तो जानते हो ना, मिस्टर बीन, हाँ मिस्टर बीन की तरह करते हैं, ज्यादा हो गया। आप देखो ये छोटा है, ऊपर वाला छोटा है, है ना, नीचे वाला वैल्यू आपके पास क्या आ रहा है, बड़ा आ रहा है। इसका मतलब सदिशीय योगफल का मैग्नीट्यूड जो आ रहा है वो छोटा आ रहा है, बीजगणितीय योगफल का मैग्नीट्यूड जो है वो क्या आ रहा है आपके, बड़ा आ रहा है। तो जरा मुझे आप लोग ऐड के बताओ कि distribution factor का मैग्नीट्यूड क्या आने वाला है, एक से कम आने वाला है या एक से ज्यादा आने वाला है? ज्यादा आने वाला है, कम आने वाला है ना। आपको पता कैसे लगा? बोले साहब ये आर्टिकल पढ़ के। तो अगर मैं आपसे बोलूँ कि distribution factor का वैल्यू होता है एक से कम, एक से ज्यादा, एक, फिर आप क्या बोलोगे? बोले distribution factor पढ़ने की जरूरत ही तो आपको तब पड़ी जो कि कोयल आपने बिखेरी, वरना अगर आप कोयल नहीं बिखरते। आप मुझे बताओ कि डिस्ट्रीब्यूशन जो आपका ट्रांसफार्मर होता है, ट्रांसफार्मर के लिए तुम distribution factor की वैल्यू वन लेते हो, है? ट्रांसफार्मर में आप distribution factor नहीं पढ़ते, ट्रांसफार्मर में आप आपके pitch factor नहीं पढ़ते। कारण क्यों नहीं पढ़ते कि एक ही लिम्ब होती है और वो पूरा तार तुम उसी पे लपेट देते हो। ऐसे किया है ना तुमने, उसी पे लपेटा, ठीक है, इसलिए ये दोनों फैक्टर खत्म हो गए, कोई फैक्टर आया ही नहीं पिक्चर में। लेकिन आपके क्या है, यहां हमने क्या करा, उस पेरीफेरी पर अलग अलग स्लॉट लिए और तार को अलग अलग खांचों में से गुजारा, डिस्ट्रीब्यूट किया। दैट्स वाई मैं यहाँ पे distribution factor पढ़ रहा हूं। तो ट्रांसफार्मर के रेस्पेक्ट में यदि मैं आपको pitch factor का वैल्यू पूछता हूं तो आपको लगेगा कि आसमान से मतलब पहाड़ टूट, मतलब आसमान टूट पड़ा मेरे ऊपर। तो ट्रांसफार्मर के लिए distribution factor कहाँ पूछा, कहाँ पढ़ाया है, तो किसी भी टीचर ने नहीं पढ़ाया है ना। और उसके लिए वैल्यू नहीं पता, उसके लिए वैल्यू वन होती है। दोनों फैक्टर की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। इस फैक्टर का मान क्या होता है, एक से कम होता है, है ना। तो ये सारी बातें समझ में आ गई। चलो अब मैं आपके लिए क्या करता हूँ, सूत्र लिखता हूँ यार। इसका मैंने सूत्र नहीं लिखा है, मैं यहाँ पे सूत्र लिखूंगा। तो आप देखना distribution factor K D is equal to, ठीक है ना, क्या हो जाएगा आपके पास, सदिश योगफल, है ना, आ, उत्पादित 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 ईएमएफ ईएमएफ का सदिश सदिश योग सदिश योग जबकि जबकि कॉइल डिस्ट्रीब्यूटेड हो डिस्ट्रीब्यूटेड हो बटा बटा उत्पादित उत्पादित ईएमएफ ईएमएफ का बीजगणितीय योगफल बीजगणितीय योग जबकि कॉइल कॉइल आपके पास क्या है, कॉन्सेंट्रिक हो, कॉन्सेंट्रिक हो, कॉन्सेंट्रिक मतलब एक जगह पर सेंटर्ड हो, है ना। और ये थोड़ा सा बाहर चला गया तो यहां करके ये के डी का फॉर्मूला। अच्छा, इस फॉर्मूले से आपको ज्यादा कुछ फायदा होने वाला नहीं है, ठीक है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं होने वाला। हाँ, तुम्हारी नॉलेज बहुत बढ़िया बढ़ जाएगी, distribution factor के रेस्पेक्ट में आपका नॉलेज बहुत अच्छा हो जाएगा, लेकिन आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ये नहीं दिलाने वाला है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो आपको दिलाएगा ना वो भी बड़ा रेयर है। आप देखो जो आपका pitch factor है वो इतना पॉपुलर है, ज्यादातर टीचर को जब चॉइस देते हैं हम कि आप pitch factor से क्वेश्चन बनाओगे या distribution factor से, तो ज्यादातर टीचर जो है वो कहाँ जाएंगे, आपके pitch factor से क्वेश्चन निकाल के लेके जाएंगे, distribution factor नहीं टच करते, है ना। इसलिए आप देखना distribution factor का क्वेश्चन रेयर क्वेश्चन कहलाता है, ठीक है, ऐसा नहीं आएगा नहीं, लेकिन आपके रेयर कहलाता है एज कंपेयर टू आपके pitch factor, क्योंकि pitch factor से वैसे भी नौ दस क्वेश्चन बन रहे हैं और यहां से आपके क्वेश्चन कम बनते हैं। तो इस फैक्टर का मान क्या होता है, अगला पॉइंट, इस फैक्टर का मान।
पहला, इस फैक्टर फैक्टर का मान, ठीक ना, आपके क्या होता है, एक एक या एक से कम, ऐसे लिख सकता हूं, एक या एक से कम, ठीक है ना, एक या एक से कम को मैं ऐसे लिख सकता हूं यार, ऐसे करके लेस देन, लेस देन आपके पास क्या है वन, के डी distribution factor वैल्यू क्या होगी आपके पास, लेस देन होगी और इक्वल टू होगी वन, ऐसे लिख सकता हूं, है ना। distribution factor वैल्यू आपके पास क्या है, लेस देन और इक्वल टू आपके पास क्या होगी, वन होगी, ठीक है ना, तो कम होती है, होती है। और एक फॉर्मूला याद करके चल जाना इसका, एग्जाम हॉल के अंदर आपका काम हो जाएगा। K D is equal to sine M beta by two divided by M sine beta by two, और इसे जो है बॉक्स में बंद कर लेना, ठीक है ना। तो K D is equal to sine M beta by two divided by M sine beta by two. यहां पर आपका एम और बीटा से परिचय करवा देते हैं, है ना, एम और बीटा से आपका परिचय करवा देते हैं। जो होता है वो होता है आपके पास क्या है, स्लॉट पर पोल पर फेज, स्लॉट पर पोल पर फेज, है ना, एम होता है स्लॉट पर पोल पर फेज, और बीटा जो होता है वो होता है 180 डिग्री बटा ये आपके पास स्लॉट पर पोल, है ना, स्लॉट पर पोल। क्लियर? अभी तो विजिबल है ना आपको?